तो दोस्तों मैं हूं अंसारी और आप देख रहे हैं M TECH MUNAWWAR चैनल को। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे व्हाट्सएप पे या किसी और भी मैसेंजर पे कभी-कभी बड़े मैसेजेस आ जाते हैं जिसको हम पढ़ते नहीं हैं, लेकिन अगर हमारा मोबाइल उन मैसेजेस को पढ़ के सुना दे तो कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा जो स्मार्टफोन है हमारे मैसेजेस को किस तरह से पढ़ के हमें सुनाता है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले अगर आपने मेरे M TECH MUNAWWAR चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा दे ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों यहाँ पे हमें अपने मोबाइल की setting में चले जाना है पहले। तो यहाँ पे मैं setting पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे हम setting में आ गए हैं। तो यहाँ पे हम नीचे नीचे की तरफ आते हैं, थोड़ा और नीचे आते हैं और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा accessibility. तो यहाँ पे इसे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है select to speak का। इसको क्या करना है, ऑन कर लेना है। यहाँ पे इसे क्लिक करके यहाँ पे ऑन कर लेना है यहाँ पे इसे। तो यहाँ पे इसे मैं ऑन कर देता हूँ। उसके बाद हमें एक setting और करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने इसे ऑन किया यहाँ पे एक आइकॉन आ गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे talk back पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपको एक setting नज़र आ रही है। तो यहाँ पे मैं setting पे क्लिक करता हूँ। अब बाजू में एक वीडियो और भी चल रही है, उसमें भी देख सकते हो। आप नीचे भी आके setting में जा सकते हो। तो यहाँ पे मैं setting पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज देखने को मिलेगा पहले। तो यहाँ पे आप जो भी लैंग्वेज सिलेक्ट करना चाहते हो उसे कर सकते हो। मैं यहाँ पे इंग्लिश इंडिया कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप setting देख सकते हो, Google text to speech engine. तो यहाँ पे मैं इसे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे install voice data पे क्लिक करता हूँ। और अब यहाँ पे आपको जो लैंग्वेज में अपने मैसेजेस को सुनना है उस लैंग्वेज को यहाँ से सिलेक्ट कर लो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हिंदी इंडिया सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं अपने मैसेजेस को हिंदी में सुनना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं इसे हिंदी इंडिया पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने आ, जो हिंदी इंडिया सिलेक्ट किया है यहाँ पे पहले से इंस्टॉल करके रखा है। तो यहाँ पे आपको वॉइस का सैंपल यहाँ पे मिल जाएगा। आपको यहाँ पे मेल और फीमेल का जो वॉइस सैंपल है यहाँ पे सुनने को मिल जाएगा। आप जो भी यहाँ पे चाहो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मतलब आपको और भी यहाँ पे बहुत सारे सैंपल है। यहाँ पे आपको सात आठ सैंपल यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप कोई से भी सैंपल को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो।
यह हिंदी में भाषण संश्लेषण का एक उदाहरण है।
तो मैं यहाँ पे एक सैंपल को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे भी यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा है यहाँ पे install voice data का। तो ये भी सेम ही है। अगर आपको वहाँ से नहीं होता तो यहाँ से आप जाके कर सकते हो, ठीक है।
दोनों ही setting में आपको सेम ही चीज़ मिलेगी, तो चाहे आप इसमें से कर लें चाहे आप टेक्स्ट टू स्पीच में जाके कर लें।
यह हिंदी में भाषण संश्लेषण का एक उदाहरण है।
उसके बाद हम यहाँ से इसे पूरा बैक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे जो हमारा होम स्क्रीन है यहाँ पे एक आइकॉन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे व्हाट्सएप पे मेरे पास एक मैसेज है जो काफ़ी बड़ा है, जिसको मैं पढ़ना नहीं चाहता हूँ, सुनना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी बड़ा मैसेज है, यहाँ पे रीड मोर पे ओके करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे इसे आइकॉन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं इस मैसेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है।
हिंदी शायरी।
तो उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे जो मैसेज है हमारा स्मार्टफोन उसे पढ़ना शुरू कर दिया है।
हिंदी शायरी अपने दिल की भावनाओं, जज्बातों को काव्य पोएट्री में व्यक्त करने को ही शायरी कहा जाता है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप सुन पा रहे हो कि जो हमारा स्मार्टफोन है सभी लाइन को काफ़ी अच्छे से रीड कर रहा है और यहाँ पे कोई भी Mistake नहीं हो रही है, मतलब काफ़ी अच्छे से जो मैसेजेस है उसको हमें पढ़ के सुना रहा है ये।
इस पेज पर कई विषयों इश्क, हुस्न, जुदाई आदि पर बेहतरीन शायरी की गई है। 116 टॉपिक्स टिल now. Hindi और उर्दू दोनों ही भारतीय भाषाओं में पोएट्री या शायरी का इतिहास काफ़ी पुराना है।
तो मैं यहाँ पे आपको पूरा मैसेज सुनाता हूँ क्योंकि काफ़ी बड़ा है, तो आपको भी पता चले कि मतलब जितने भी बड़े मैसेज हो हमारा स्मार्टफोन उसे काफ़ी अच्छे से पढ़ के सुना सकता है।
हिंदी शायरी हिंदी शायरी से भारतीय जनता का एक मजबूत रिश्ता रहा है और शायरी हिंदुस्तानी दिलों के काफ़ी नज़दीक रही है। दिल जब खुशी से झूम उठे या फिर दर्द से कराहे, दोनों ही हालत में इंसान शायरी में अपने जज्बात बयान करता है।
और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जिस मतलब यहाँ पे जो हमारा स्मार्टफोन जो मैसेज को पढ़ के सुना रहा है, यहाँ पे मैं आपको दिखा भी रहा हूँ किस तरह से मतलब पूरी लाइन को ये मतलब रीड करके हमें सुना रहा है।
इश्क में शायरी और शायरी में इश्क न हो ऐसा मुमकिन ही नहीं है। हिंदुस्तानी हमेशा से गज़ल हिंदी शायरी के दीवाने रहे हैं। मुशायरा, कवि सम्मेलन, कव्वाली सब शायरी के ही रूप हैं। मिर्ज़ा गालिब, इकबाल, मीर तकी मीर, ख्वाजा मीर दर्द, बाबर अली अनीस, सलामत अली दाबिर, मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़, जोश, जिगर, फिराक, फराज, फैज़ी आदि कुछ महान शायर हुए हैं जिनके कलाम को अवाम में आज भी पढ़ने की ललक है।
और अगर मैं इसे पूरा बैक कर देता हूँ तो आप सुन सकते हो जो मतलब मैसेज है वो अभी भी हमारा स्मार्टफोन उसे हमें पढ़ के सुना रहा है, मतलब उसे पूरा रीड करके हमें पूरा मैसेजेस ये हमें सुनाता रहेगा जब तक आप पूरा मैसेजेस ये ख़त्म ना कर दे। मतलब जब पूरा मैसेज ख़त्म हो जाएगा तो ये स्टॉप हो जाएगा।
बॉलीवुड में हिंदी शायरी हिंदी शायरी, हिंदी दर्द शायरी का बहुत इस्तेमाल हुआ जिसे खूब लोकप्रियता मिली।
अब यहाँ पे आप कुछ भी करें, जब तक जब तक का मैसेज ख़त्म नहीं हो जाएगा जब तक ये हमें रीड करके सुनाता रहेगा।
पचास वर्ष पुराने फिल्मी गीत और गज़लें आज भी शौक से सुने जाते हैं। यह हिंदी शायरी हिंदी शायरी का ही कमाल है।
आप चाहे कुछ भी करें यहाँ पे।
फेसबुक और व्हाट्सएप आ जाने के बाद हिंदी शायरी का उपयोग और बढ़ गया है।
तो यहाँ पे मैं वापस आया तो व्हाट्सएप में यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि हमारी मतलब जो स्मार्टफोन हमें मैसेज सुना रहा है वो लाइन कहाँ पे है।
दो लाइन के शेर में अपनी बात कहने का चलन फेसबुक और व्हाट्सएप पर बढ़ता जा रहा है। अगर आप भी अपने जज्बात हिंदी शायरी के ज़रिए अपनों तक पहुंचना चाहते हैं तो इस पेज पर आपका स्वागत है।
तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लाइन अभी इस वक्त यहाँ पे हमें पढ़ के सुना रहा है।
इस पेज पर हम फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करने के लिए कुछ चुनिंदा अच्छे शेर यहाँ प्रस्तुत कर रहे हैं जिन्हें आप अपने दोस्तों को भेज सकते हैं।
तो दोस्तों ये कमाल की setting जो है हमें अपने स्मार्टफोन पे इनेबल करके रखना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी जब बड़े मैसेजेस आ जाते हैं तो हम उसे पढ़ते नहीं हैं।
अन्य वेबसाइटों पर शेर इंग्लिश फ़ॉन्ट्स में दिए जाते हैं और उन्हें विषयवार व्यवस्थित।
तो इस setting की मदद से हमारा स्मार्टफोन हमें वो सारे मैसेजेस को पढ़ के सुना देगा। मतलब हमारे जो भी मैसेजेस आएंगे, आप जो भी लैंग्वेज सिलेक्ट करके रखोगे उसी लैंग्वेज में जो हमारा mobile है उसे हमें पढ़ के सुना देगा यहाँ पे।
हिंदी शायरी हिंदी शायरी अपने दिल की भावनाओं, जज्बातों को काव्य पोएट्री में व्यक्त करने को ही शायरी कहा जाता है। इस पेज पर कई विषयों इश्क, हुस्न, जुदाई आदि पर बेहतरीन शायरी की गई है।
तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कर देना, और आप अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन आ जाए सबसे पहले।
116 टॉपिक्स टिल now.
तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि जब सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो मज़ा आता है वीडियो बनाने में, हेल्प मिलती है। तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों इस setting को आप कर लो इनेबल और अपने सारे मैसेजेस को अपने स्मार्टफोन के हवाले कर दो, ये आपको रीड करके आपको सुना दिया करेगा। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।